हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का Unionpathsala में एक बार और फिर से स्वागत है। मैं परमजीत आज आप लोगों की हिंदी की क्लास लूँगी। जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों को Class 5 की ICSE बोर्ड की चैप्टर MOTHER TERESA से आप लोगों को उस चैप्टर को बहुत अच्छे से समझाया था, पूरे चैप्टर को। तो उस दिन उस वीडियो में मैंने उस चैप्टर को पूरी तरह से कंप्लीट कर दिया था, बस उसके क्वेश्चन आंसर्स मैंने उस वीडियो में नहीं करवाए थे। तो आज की वीडियो में मैं उसके क्वेश्चन आंसर को लेकर के आई हूँ, पूरे सॉल्यूशन को लेकर के आई हूँ, ताकि आपका पूरा का पूरा चैप्टर के साथ उस चैप्टर का पूरा एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो जाए। ठीक है, तो वीडियो के साथ आप लोग बने रहिए और सारे के सारे क्वेश्चन आंसर को ध्यान से देखिए, ध्यान से समझिए, आपको पूरा कॉन्सेप्ट अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए लेट्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर को देखेंगे। ठीक है, आज हम किस पाठ के प्रश्न उत्तर को देख रहे हैं? MOTHER TERESA की जीवनी अंश के पाठ को। ठीक है, तो सबसे पहले में प्रश्न क्या था? सबसे पहले में प्रश्न है, MOTHER TERESA का जन्म कब और कहाँ हुआ? ठीक है, तो MOTHER TERESA का जन्म 27 अगस्त 1910 ईस्वी को युगोस्लाविया में हुआ। ठीक है, MOTHER TERESA का जन्म 27 अगस्त 1910 ईस्वी को युगोस्लाविया में हुआ। ठीक है बच्चों, चलिए दूसरे नंबर प्रश्न को देखते हैं। कितने साल की आयु में MOTHER TERESA नन बन गई? ठीक है, नन, तो 18 साल की आयु में MOTHER TERESA नन बन गई थी। ठीक है, चलिए 3 नंबर में आते हैं। 3 नंबर पे MOTHER TERESA ने मिशनरीज ऑफ चैरिटी, जो एक संस्था की उन्होंने स्थापना की थी, ठीक है, तो उसका नाम था मिशनरीज ऑफ चैरिटी का कार्यालय, मतलब उसका ऑफिस कहाँ खोला था? तो MOTHER TERESA ने मिशनरीज ऑफ चैरिटी का कार्यालय यानी कि ऑफिस, ठीक है, ऑफिस, ऑफिस उन्होंने कोलकाता में खोला था। ठीक है, नंबर 4 में क्या बोल रहा है? MOTHER TERESA को नोबेल पुरस्कार कब मिला? तो MOTHER TERESA को नोबेल पुरस्कार 1979 में मिला था। ठीक है, चलिए इसी तरह नंबर 5, MOTHER TERESA के जीवन से मिलने वाली प्रेरणा को लिखिए।
हमें, हमने जो MOTHER TERESA के, MOTHER TERESA के जिस पाठ को हमने पढ़ा वो उनका जीवनी अंश था। क्या था? जीवनी अंश। तो इस जीवनी को पढ़ के हमें क्या शिक्षा मिली, हमने क्या सीखा, हमें क्या प्रेरणा मिली, उसको जानेंगे। तो MOTHER TERESA तो एक समाज सेविका थी, जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आप लोगों को समझाया था, बताया था। तो MOTHER TERESA के जीवन से हमें यह प्रेरणा मिलती है कि हमें भी दीन दुखियों, लाचार और अनाथों की सेवा करनी चाहिए। ठीक है, तो समझ गए आप लोग। मैंने अभी आपको यहाँ पे एक से लेके पाँच, यानी क, ख, ग और घ और अंगा, पांचों प्रश्न का उत्तर समझाया। ठीक है, प्रश्नोत्तरों के बाद पाठ में रिक्त स्थान भी दिए गए हैं, तो रिक्त स्थान को भी हम देख लेते हैं। हम सारे अभ्यास को देखेंगे, इसीलिए मैंने एक एक पाठ को लिया है पाठ से। ठीक है, तो सबसे पहले रिक्त स्थान में क नंबर में क्या है, तो क नंबर में है MOTHER TERESA ने लगभग डैश तक अध्यापन कार्य किया, यानी कि 20 वर्ष तक अध्यापन कार्य किया। ठीक है, सन उन्नीस सौ बावन में MOTHER TERESA ने अनाथ बच्चों के लिए पहला डैश खोला। तो क्या खोला? निर्मल फ्राइडे होम। ठीक है, ग नंबर नाइन, सन 1979 में MOTHER TERESA को डैश पुरस्कार दिया गया। तो क्या पुरस्कार दिया गया? नोबेल पुरस्कार दिया गया। ठीक है, क्या पुरस्कार दिया गया? नोबेल पुरस्कार। घ नंबर में क्या बोल रहा है कि भारत सरकार ने MOTHER TERESA को किससे सम्मानित किया? डैश से सम्मानित किया। तो क्या था? भारत रत्न से। नोबेल पुरस्कार से भी उन्हें, नोबेल पुरस्कार भी उन्हें मिला था और उन्हें भारत रत्न से भी नवाजा गया था। ठीक है, रिक्त स्थानों को देखने के बाद हम पाठ के अनुसार सही कथन में सही का निशान और गलत कथन में गलत के चिन्ह लगा करके भी उस पाठ को, उस अभ्यास को करेंगे। ठीक है, तो चलिए उसको देखने के लिए सबसे पहले क नंबर में क्या है, तो क नंबर में दिया है 18 वर्ष की छोटी सी आयु में MOTHER TERESA ने धार्मिक जीवन अपना लिया। क्या 18 वर्ष की आयु में, छोटी सी आयु में ही MOTHER TERESA ने धार्मिक जीवन अपना लिया था? सही, बिल्कुल सही जवाब। ख नंबर, MOTHER TERESA ने अनुभव किया कि अब तक का जीवन ठीक बीता जा रहा था। देखिए, जैसा मैंने आपको पाठ के पाठ जब मैंने समझाया था आपको पिछले वीडियो में, तो वीडियो में मैंने आपको अच्छी तरह से समझाया था कि जब वो एक स्टूडेंट्स की पढ़ाई कर रही थी, उसके बाद उन्होंने टीचर्स की का कार्य किया। टीचर का कार्य करने के बाद वो उसी स्कूल में, जिस स्कूल में वो टीचर थी, उसी स्कूल में वो अंत में अध्यापिका भी बनी। तो उसके बाद उन्होंने उस कार्यकाल को करने के बाद जब उस उन्होंने समाज सेविका का कार्य एक सिस्टर्स के रूप में कार्य किया, मतलब कि दीन दुखियों की सेवा करना, सेवा कार्य का कार्य किया, सेवा करना, लोगों की सेवा करना, ज़रूरतमंदों की सेवा करना, अनाथों, अनाथ बच्चों के लिए कुछ कार्य करना, ठीक है, दरिद्र दुखियों के लिए कार्य करना, तो इस कार्य को जब उन्होंने शुरू किया तो इस कार्य को उन्होंने ज़्यादा सार्थक माना था, ठीक है। तो उन्होंने अभी के उस समय के जो कार्य, वो जो सेवा भाव का जो कार्य कर रही थी उसको ज़्यादा सार्थक बताते हुए उन्होंने अपने पीछे बीते हुए दिनों में जिस कार्य को किया, यानी अध्यापन कार्य को जिस जो उन्होंने किया, शिक्षिका का कार्य, प्रधानाध्यापिका का जो कार्य किया था, उसको उन्होंने पूरी तरह से व्यर्थ और निरर्थक बताया है, ठीक है। तो इस सेंटेंस में, इस वाक्य में क्या कह रहा है कि MOTHER TERESA ने अनुभव किया कि अब तक जीवन ठीक बीता जा रहा था, बिल्कुल गलत, ऐसा नहीं था। उन्होंने अपने अब तक का जो बीता हुआ जीवन था उसको ठीक नहीं, व्यर्थ बताया था, ठीक है। तो उसी तरह से तीन नंबर देखेंगे, ग नंबर, कुछ ही लोग MOTHER TERESA के मिशन से जुड़े हैं। नहीं, MOTHER TERESA के मिशन से तो काफ़ी लोग जुड़े हुए थे, ठीक है, देश विदेश के सभी लोग जुड़े हुए थे, तो ये कथन बिल्कुल गलत है, ठीक है। घ नंबर में भारत सरकार ने MOTHER TERESA को अशोक चक्र से सम्मानित किया था। क्या भारत सरकार ने उन्हें, उन्हें MOTHER TERESA को क्या उन्होंने भारत सरकार ने अशोक चक्र से सम्मानित किया था? नहीं, बिल्कुल नहीं। पहले उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला और उसके बाद उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। किससे किया गया था? भारत रत्न से, ठीक है। तो ये स-, ये जो वाक्य है ये बिल्कुल गलत है, ठीक है। तो बच्चों, मैंने आपको पूरे पाठ के सभी अभ्यास को आपको करवाया, यहाँ पे दिखाया। सबसे पहले मैंने प्रश्नोत्तर दिखा दिया, प्रश्नोत्तर में पांच प्रश्नों का, का उत्तर बताया। उसके बाद मैंने आपको रिक्त स्थान बता दिया, जिसमें रिक्त स्थानों में मैंने चार रिक्त स्थानों को भर के बताया, उसका सही उत्तर क्या होगा। उसके बाद मैंने सही गलत का निशान लगाने का जो अभ्यास था वो भी करवा दिया, ठीक है। तो बच्चों, आप लोगों को पाठ का पूरा सॉल्यूशन मैंने इस वीडियो को, वीडियो में आपको अच्छी तरह से दिया है। तो आशा करती हूँ कि आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ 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 कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। इसी तरह से मैंने लास्ट वीडियो में और भी जितने भी पार्ट पढ़ाए हैं आपको हिंदी में और इंग्लिश में भी, उसके भी आंसर्स मैं आपको ज़रूर बताऊंगी नेक्स्ट वीडियो में। आने वाली वीडियो में आपको सभी के उत्तर मिल जाएंगे, ठीक है। तो वीडियो के साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत thank you. Video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, कमेंट करना बिल्कुल ना भी भूलें। अगर वीडियो में आप नए हैं तो चैनल को बिल्कुल तुरंत जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दें, ताकि आपको हर एक अपडेट तुरंत तुरंत नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए, ठीक है। तो अभी तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, बाय।